Hello and welcome back everyone in a new recipe video. तो आज हम बनाने जा रहे हैं हलीम, जिसे कुछ लोग दलीम भी बोलते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं गेहूँ जो कि टूटे हुए होते हैं, इनको घाट भी बोला जाता है। तो ये मैंने लिए थे अप्रॉक्सीमेटली वन ग्लास। तो इनको मैंने ओवरनाइट सोक करा ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और गलने में आसानी हो। और दूसरी तरफ़ मैंने लिए हैं यहाँ पर कच्चे चावल, जिनको कनकी भी बोलते हैं। तो हमें गेहूँ और चावल सबसे पहले तो इन्हें कुक करना है। तो मैंने हल्दी डालकर और नमक डालकर इनको अच्छे से गला लिया था। ये देखिए, दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से गल चुकी हैं और गेहूँ जो है उसका गलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी क्योंकि थोड़ा हार्ड होता है। तो चलिए, ये तो हमारी एक चीज़ हो गई है रेडी। अब हम चलते हैं दूसरी तरफ़। तो यहाँ मैंने लिया सारी धुली हुई दालें, जिनको मैंने एक एक कप लिया था और इन सारी धुली हुई दालों को हमें पकाना है और इनके अंदर वही बेसिक स्पाइसेस डालेंगे सारे, नमक, मिर्च, हल्दी और अदरक लहसुन का पेस्ट, जैसे कि हम नॉर्मल दाल बनाते हैं लाइक वैसे ही, बट अब इसमें हमें भगाड़ नहीं देना। तो ये देखिए, दालें भी गल चुकी हैं, इन्हें हमें मिलाना है गेहूँ और चावल के अंदर और फिर इनको ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर देना है। आप चाहें तो इसे घाटे घोटना जो होता है उसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। अब हम गोश्त की तरफ चलते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है वन के जी गोश्त और दो अनियन को मैंने अच्छे से चॉप करा और कुकर के अंदर सबसे पहले मैंने डाला है तेल और प्याज को मैंने फ्राई करके उसमें गोश्त डाल दिया है। तो यहाँ पे गोश्त जो है बिल्कुल कौरमे की तरह बनेगा, ज़्यादा पानी नहीं डालना है हमें इसके अंदर। और सबसे ज़रूरी चीज़ जो है हमें इसे बहुत देर तक सीटियाँ लगानी है। तो मैंने यहाँ पे सारे जो भी स्पाइसेस हैं वो सब इसमें डाल दिए हैं, कोई भी अलग से कोई स्पाइस मतलब कोई मसाला नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो इसको हमें तब तक पकाना है जब तक कि इसकी बोटियाँ अच्छे से रेशे ना छोड़ दें, क्योंकि अभी जब हम गोश्त ऐड करेंगे तो मैं ब्लेंडर नहीं चलाऊँगी इसमें। तो ये देखिए गोश्त अच्छे से गल चुका है और अब हम इस गोश्त को हलीम में डाल देंगे। और ये देखिए बोटियाँ कितने अच्छे से गल चुकी हैं, आप देख ही सकते हैं। बस अब हम इन्हें थोड़ा सा एक वो मतलब एक बार गैस पर रख के और थोड़ा सा पकाएंगे और इसमें हम भगाड़ लगा देंगे प्याज का और फिर इसको हम सर्व करेंगे। और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है, आप भी ज़रूर ट्राई करिए और मुझे बताइए आपको क्या।